आज मैं इस प्रेस वार्ता के माध्यम से दिल्ली के लोगों को और देश के लोगों को ये बताना चाहूंगी कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार आम आदमी पाटी की सरकार अरविंद केजरीवाल की सरकार के खिलाफ एक बहुत बड़ा राजनेतिक शड्यंत्र प्लान किया जा रहा है हमें विश्वस्निय सूतनों से पता चला है कि आने वाले कुछ दिनों में केंद्र सरकार भारतिय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार दिल्ली में राष्ट्रपती शासन लगाने वाली है इसके कई संकेत पिछले कुछ दिनों से दिख रही हैं हम पिछले कई दिनों से देख रहे हैं कि दिल्ली में किसी भी अफसर की पोस्टिंग नहीं हो रही है जो IAS अफसर हैं उनकी पोस्टिंग MHA द्वारा कंट्रोल होती है लेकिन पिछले कई महीनों से किसी भी senior IAS अफसर की पोस्टिंग दिल्ली में नहीं हो दूसरी बाद दिल्ली के अंदर कई विभाग खाली हैं वहाँ पर अफसर पोस्टिड नहीं है लेकिन फिर भी दिल्ली के अंदर किसी भी अफसर को नहीं लगाया जा रहा हूँ तीसरी बाद LG साहब पिछले एक हफते से MHA को बार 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 बिना किसी कारण के दिल्ली सरकार को लेके चिठियां लिख रहे हैं कहते हैं कि मंतरीगण मीटिंग में नहीं आते कहते हैं कि मुझे चर्चा करनी है वो उस मैंने मीटिंग पे बुला रहा हूँ ये मीटिंग में नहीं आ रहे हैं यह वही LG साहब है जो कोट में खड़े होके कहते हैं कि यह ट्रांसफर्ड सब्जिक्ट है मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है तो जब आप कोट में कहते हैं कि आपका पानी के मुद्दे से पल्यूशन के मुद्दे से कोई लेना देना नहीं है जब वो ट्रांसफर्ड सब् का बहाना बना कर किसी भी मीटिंग में आना बंद कर दिया है चाहे वो कितने ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पर हो आखरी चीज हमने देखा कि किस तरह से एक बीसो साल पुराने केस को उठा कर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल के निजी सचे को बर्खास कर तो ये सारे लक्षन दिखा रही है कि एक बहुत बड़ी साजिश हो रही है दिल्ली की सरकार को गिराने की साजिश हो रही है अर्विंद केजरिवाल की सरकार को गिराने की साजिश हो रही है और दिल्ली में राष्ट्रपती शासन लगाने की साजिश हो रही है और यही कारण है कि अरविंद केजरिवाल जी को जूटे आरोपों के साथ फरजी आरोपों के साथ बिना किसी प्रमाण के ईडी ने गिरफतार किया है केंदर सरकार ने गिरफतार किया है क्यों? क्योंकि भारतिय जन्ता पर्टी को ये पता है, वो ये जानते हैं कि वो कितना भी जोर लगा लें, वो दिल्ली में अरविंद केजरीवाल को हरा नहीं सकते हैं। उन्होंने ये देख लिया है कि चाहे 2013 का चुनाव हो, चाहे 2015 का चुनाव हो, चाहे 2020 का चुनाव हो, या 2022 में हुआ MCD का चुनाव हो, कि दिल्ली के लोग अरविंद केजरीवाल से प्यार करते हैं, दिल्ली के लोग आमादमी पार्टी को पसंद करते हैं, और दिल्ली के लोग भारते जमता पार्टी की हर संभव कोशिश के बाद आमादमी पार्टी को ही वोट देते हैं, अरविंद केजरीवाल को ही वोट द तो बीजेपी को पता चल गया है, अब इनको पता चल गया है कि ये दिल्ली में चुनाव जीतने वाले नहीं हैं, इसलिए ये लोग साज़िश कर रहे हैं कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार, दिल्ली की चुनी हुई लोकप्रिय सरकार, अरविंद केजरिवाल की सरकार को गिरा दियंत्र हो रहा है, वो है अरविंद के जरीवाल की सरकार के काम, चाहे वो फ्री बिजली देना हो, 24 घंटे बिजली देना हो, फ्री पानी देना हो, बच्चों को अच्छे सरकारी स्कूल देना हो, महला क्लिनिक में फ्री इलाज देना हो, महिलाओं को फ्री बस यात्रा देन हों बुजर्गों को फ्री तीर्थ यात्रा देना हो इन लोगों को पता है कि यह कितनी भी कोशिश कर लें दिल्ली छोड़िये किसी भी अपने राज में ऐसी पॉलिसीज को लागू नहीं कर पाएंगा सबसे बड़ा इनको खत्रा हो रहा है अर्विंद केजरीवाल जी के वादे से जो इन्हों ने दिल्ली की महिलाओं को अर्विंद केजरीवाल जी ने वादा किया है कि हर महीने 1000 रुपे दिल्ली की हर महिला को मिलने वाले हैं और इन पॉलिसीज को रोकने के लिए दिल्ली की महिलाओं को 1000 रुपे मिलने से रोकने के लिए आज ये राजनेतिक साज़िश रची जा रही है लेकिन मैं भारतिय जनता पार्टी को चेतावनी दे दूँ कि दिल्ली में राष्ट्रपती शासन लगाना गैर कानूनी होगा, गैर सम्विधानिक होगा और दिल्ली की जनता के जनादेश के खिलाफ होगा दिल्ली की जनता ने अर्विंद केजरिवाल जी को आमादमी पार्टी को एक पश्ट जनादेश दिया है इस जनादेश के तहट कुछी दिन पहले 17 फरवरी को दिल्ली विधानसभा में फ्लोर टेस्ट करके confidence motion लाके अर्विंद केजरिवाल की सरकार ने अपनी majority को साबित किया है ये बिल्कुल साफ है कि भारत के सम्विधान के तहट किसी सरकार की majority होते हुए किसी सरकार के पास जब उनके house का confidence होता है तो राष्ट्रपती शासन नहीं लगाया जा सकता 2016 में भी उत्राखंड में जब राष्ट्रपती शासन लगाया गया था तो उत्राखंड हाई कोट ने floor test order किया था और सरकार के प्लास floor test में confidence motion success होने के बाद राष्ट्रपती शासन के आदेश को खारिज कर दिया गया था अर्विंद केजरिवाल के पास दिल्नी विधान सभा में overwhelming majority है अर्विंद केजरिवाल दिल्नी विधान सभा का overwhelming confidence enjoy करते हैं तो मैं भारतिय जंतापाटी को ये बता दूँ कि अगर आप ये राजनेतिक साजिश करने की कोशिश करते हैं तो वो गैर कानूनी होगा, गैर सम्विधानिक होगा और दिल्नी की जंता के सपष्ट जनादेश के खिलाफ होगा दूसरा, मैं दिल्नी के लोगों को भी बताना चाहती हूँ कि आपको इन राजनेतिक साजिशों से डरने की जरूरत नहीं है जब तक अरविंद केजरीवाल जी दिल्नी के बेटे के तौर पे खड़े हैं चाहे वो जेल के अंदर हो, चाहे वो जेल के बाहर हो वो दिल्नी वालों के हक की लड़ाई लड़ते रहेंगे चाहे हमें इस लड़ाई को सड़क पर लड़ना पड़े चाहे हमें इस लड़ाई को कोट में लड़ना पड़े चाहे हमें इस लड़ाई को संसद में लड़ना पड़े लेकिन दिल्नी वालों को उनका हक मिलके रहेगा दिल्ली की महिलाओं को जो अर्विंद केजरीवाल जी ने हजार रुपे महीने देने का वादा किया है ये अर्विंद केजरीवाल की गैरंटी है दिल्ली की महिलाओं को हजार रुपे महीने जरूर मिलेंगे चाहे भारती जनता पार्टी कितने भी शड्यंत्र कर ले चाहे आम आदमी पार्टी की सरकार को गिराने की राश्टरपती शासन लाने की कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन अर्विंद के जरिवाल दिल्ली की महिलाओं को उनका हक दिल्ली की महिलाओं को उनका ऐजार रुपयद महीना दिलवा के रहेंगे देखिए यह सारी जब चीज़ें एक के बाद एक हो रही है कि कभी कोई एक चीज होती है तो इंसान सोचता है कि हो सकता है कि बाद चार्स हो कि अफसर दिल्ली में पोस्ट नहीं हो रहे हैं उसके बाद दूसरी की चीज़ हमें दिखी कि बहुत सारे प्रमुख विभाग खाली होने के बाद अफसरों के सीनियर अफसर तीन तीन चार चार बड़े विभाग होल्ड कर रही हैं लेकिन फिर भी दिल्ली के अंदर पिछले कई महीनों से कोई ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं हो रही है फिर पिछले हफ़ते LG साहब का बे बुनियाद आरोप लगाते हुए MHA को बार बार चिठियां लिखना मुख्यमंत्री के निजी सचिव को हटाए जाना ये सब इस बात के लक्शन है के दिल्ली की सरकार को गिराने की साज़िश हो रही है अरविंद केजरीवाल जी के गिरफ्तारी के नाम पर ये लोग ये दिखाना चाह रहे हैं के दिल्ली में सम्विधानिक संकट हो गया है ये क्यों दिखाना चाह रहे हैं, क्योंकि इनको पता है कि ये कितनी भी कोशिश कर लें, ये कितनी भी प्रयास कर लें, ये कितने भी नेताओं को उतार दें, ये कितने भी वादे कर दें, लेकिन दिल्ली के लोग अपना वोट, अपने बेटे, अपने भाई, अर्विंद को ही देने वाले हैं दिल्ली के लोग बटन जाड़ू पर ही दबाने वाले है तो आप लोग कोट क्यों नहीं जा रहे हैं तिहार जेल को मिनी सेक्रेटरियेट के तौर फिर अनौंस करा नहीं है देखिए कोट का भी जो रस्ता होगा जैसे जरूरत पड़ेगी हम उस रस्ते जरूर जाएंगे लेकिन जैसा आपने कहा ये बिल्कुल साफ है कि दिल्ली में राष्ट्रपती शासन नहीं लगाया जा सकता 17 फरवरी को फ्लोर टेस्ट हुआ है अर्विंद केजरीवाल मुख्यमंत्री के तौर पे एक ओवर्वेल्मिंग कॉन्फिडेंस अपने हाउस का इंजॉई करते हैं और ये सारा शड्यंत्र दिल्ली की चुनी हुई सरकार के काम रोकने के लिए है अर्विंद केजरीवाल जी ने जो दिल्ली की महिलाओं को हजार रुपे महीने देने का वादा किया है उस वादे को रोकने के लिए है दिल्ली में फ्री बिजली रोकने के लिए है महिलाओं के लिए फ्री बस्यात्रा रोकने के लिए है फ्री तीर्थ्यात्रा रोकने के ल टेजने अधामय आप्र सुब्सक्राइबी रिखेंया देशाला के विखेंगेंगे विन्न पह्याँ